आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। और आज हम इस वीडियो में तो अब हम जो है संज्ञा से रिलेटेड सारे थ्योरी को जानेंगे, साथ ही साथ इससे रिलेटेड जो है 50 क्वेश्चन करेंगे जो कि आपके एंट्रेंस एग्जाम 2023 के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। और पहली बार जो है थ्योरी एंड प्रैक्टिस दोनों क्लासेस आपके साथ चलेंगे। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले हम जानेंगे कि संज्ञा के परिभाषा क्या है। तो आप सभी लोग बचपन से ही पढ़ते आ रहे होंगे कि संज्ञा किसे कहते हैं। आप सभी लोगों को मालूम होगा कि संज्ञा जो है किसी भी व्यक्ति, वस्तु, जाति, भाव या स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। आप सभी लोगों को मालूम है कि किसी भी व्यक्ति, वस्तु, जाति, भाव या स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो ये बात आपको क्लियर हो गया होगा। जैसे हम एग्जाम्पल में देख सकते हैं यहाँ पर कि मनुष्य क्या है, जाति है। अमेरिका भारत क्या है, स्थान का नाम है। बचपन और मिठास क्या है, यहाँ पर भाव बताया जा रहा है। किताब और टेबल क्या है, वस्तु है। समझ गए, तो वही ना हो गया, जाति, स्थान, भाव या वस्तु के नाम को जो है संज्ञा कहते हैं। एक नंबर में क्लियर हो गया, समझ गए। अब हम जो है निम्नलिखित उदाहरण से जो है हम संज्ञा को अच्छी तरह से समझने का मतलब प्रयास करेंगे। उदाहरण हम नीचे यहाँ पर काफ़ी लंबा लिखे हैं, तो आप सभी लोग संज्ञा तो समझ गए होंगे। किसी भी व्यक्ति, वस्तु, जाति या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। अब इसके हम उदाहरण को समझने का पूरा प्रयास करेंगे जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पर देखिए एक वाक्य लिखा हुआ है कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है। तो यहाँ पर भारत क्या है, एक जो है देश का नाम है, मतलब स्थान का नाम है। अब यहाँ देखिए नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री है। नरेंद्र मोदी क्या हो गया, किसी खास मतलब व्यक्ति का नाम हो गया, समझ गए, व्यक्ति का नाम हो गया। हॉकी भारत का राष्ट्रीय खेल है, हॉकी क्या हो गया, खेल है, तो यह भी क्या है, एक मतलब खेल का नाम हो गया। यहाँ देखिए गंगा भारत का एक पवित्र नदी है, तो गंगा क्या है हमारा, एक नदी का नाम है, तो एक पवित्र नदी है। कुरान मुसलमानों का पवित्र ग्रंथ है, तो कुरान क्या हो गया, हमारा ग्रंथ का नाम हो गया, पुस्तक का नाम हो गया। और मुसलमान क्या हो गया, हमारे विशेष समुदाय का नाम हो गया। फिर है त्यौहार से हम घर में खुशी आती है, त्यौहार, तो यहाँ पर जो है खुशी, देखिए खुशी क्या है, यहाँ पर भाव बता रहा है, भाव है। आज दीपक बहुत खुश है, तो आज दीपक, यहाँ पर देख सकते हैं कि दीपक एक लड़का का नाम है, समझ गए। और यहाँ पर दीपक हर सुबह एक गिलास दूध और चार अंडे खाते हैं, तो देखिए दीपक हर सुबह एक गिलास दूध, यहाँ पर द्रव हो गया, अंडे वस्तु हो गया, समझ गए, दीपक नाम हो गया। तो ये सब क्या है, हमारा संज्ञा है। अब ये जो ऊपर आपने पढ़ा कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है, नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री है, हॉकी भारत का राष्ट्रीय खेल है, इसके नीचे मैंने यहाँ पर इसके लिए लिख भी दिया है कि क्या क्या है, समझ गए। यहाँ पर आप देखिए इन वाक्यों को चिन्हित शब्द किन्हीं न किन्हीं तरह से संज्ञा से संबंधित है। देखिए भारत क्या है, देश का नाम है, एक स्थान हो गया। नरेंद्र मोदी क्या है, व्यक्ति का नाम है, एक व्यक्ति, व्यक्ति का नाम हो गया, व्यक्तिवाचक संज्ञा बोल सकते हैं। हॉकी क्या है, खेल का नाम है, तो यहाँ पर क्या है, एक ये भी जो है आपका हॉकी एक समूह में खेला जाता है, समझ गए। अगला यहाँ पर जो है गंगा, तो गंगा एक पवित्र नदी का नाम है, समझ गए। कुरान क्या है, ग्रंथ का नाम है। मुसलमान एक समुदाय का नाम हो गया। फिर आपका ग्रंथ क्या हो गया, एक किताब हो गया जो कि मतलब ग्रंथ एक श्रेणी में आता है, समझ गए। यहाँ पर फिर आपका खुशी आ गया तो यहाँ पर क्या भाव प्रकट कर रहा है, गिलास आ गया तो वस्तु का नाम हो गया, दूध और अंडे हो गए, खाद्य पदार्थ का नाम हो गया, तो ये सब क्या है आपका, ये सब जो है आपका संज्ञा है। क्या है, ये सब जो है आपका संज्ञा है। तो संज्ञा तो क्लियर हो गया होगा कि किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या नाम, नाम या भाव के जो है संज्ञा कहते हैं। जो ऊपर अभी आपने देखा है यहाँ पर कि संज्ञा किसे कहते हैं, तो किसी भी व्यक्ति, वस्तु, जाति, भाव या स्थान के नाम को जो है संज्ञा कहते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि बहुत सारा क्या है कि व्यक्ति है, वस्तु है, जाति है, भाव है, उसी के नाम को ना वस्तु है तो उसी के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो संज्ञा क्लियर हो गया। अगर हम बात कर ले कि संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं, तो यहाँ पर देखिए संज्ञा आपके जो है पांच प्रकार के होते हैं, समझ गए। संज्ञा आपके पांच प्रकार के होते हैं, कौन कौन से, तो व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक, समझ गए। ये तो आप सभी लोगों को बचपन से ही नाम होगा। अब हम एक एक करके जो है जान लेते हैं। यहाँ से प्रश्न आपके एक बनेगा कि संज्ञा के कितने भेद होते हैं, तो पांच भेद होते हैं, आप सभी लोगों को बचपन से ही मालूम है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ देखिए हमारा जो पहला प्रकार है व्यक्तिवाचक। देखिए पहला जो प्रकार है व्यक्तिवाचक से इसे समझिएगा कि जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, विशेष स्थान और विशेष वस्तु के नाम का बोध हो उसे जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। समझ में आ गया व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं कि जित, जिस संज्ञा शब्द से, जिस संज्ञा शब्द से विशेष व्यक्ति का बोध हो, विशेष स्थान का नाम हो, विशेष वस्तु का मतलब बोध हो, उसे ही जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। साधारण वर्ड में आप यहाँ देख सकते हैं कि ऐसा देखिए कोई भी ऐसा व्यक्ति, स्थान, वस्तु जो विशेष महत्व रखता हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। ये आपका जो है साधारण में हो गया कि कोई भी ऐसा व्यक्ति, वो स्थान या वस्तु जो विशेष महत्व रखता हो उसे हम लोग व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत कहते हैं या कहते हैं, समझ गए। यहाँ पर उदाहरण आप देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर क्या है, व्यक्ति की बात कर रहे हैं हम, बात की है ना कि विशेष व्यक्ति, विशेष स्थान और विशेष जो है क्या कि आपका वस्तु का नाम, समझ गए। यहाँ पर ये इमारत नहीं होगा, इमारत ठीक है, वस्तु ही तो है वो, समझ गए। तो यहाँ देखिए व्यक्ति, विशेष व्यक्ति कहने का मतलब कि भगत सिंह, महात्मा गांधी, सचिन तेंदुलकर, मदर टेरेसा, ये सब क्या है, अपने आप में विशेष है। क्यों भाई? क्योंकि इन्होंने जो है कई क्षेत्रों में अपना नाम किया है, समझ गए। उन्होंने समाज के लिए, देश के लिए बहुत कुछ किया है, तो क्या हो गया, वह विशेष व्यक्ति है। अब विशेष स्थान का नाम ले ले तो दिल्ली हो गया, गोवा हो गया, मुंबई हो गया, जयपुर हो गया, शिमला हो गया आदि, ये सभी जगह का जो है अपनी एक क्या है, विशेषता है कि कौन सा स्थान पर क्या पाया जाता है, क्या होता है। विशेष वस्तु का नाम ले ले तो यहाँ पर ताजमहल देख ले, लाल किला ले ले, हवा महल ले ले इत्यादि, ये सब जो है इमारत का नाम हो गया, जो कि विशेष जो है वस्तु तरह के इसका बोल सकते हैं कि विशेष जगह पर यह उपस्थित है, समझ गए। तो जिस शब्द से या जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष वस्तु, विशेष स्थान, विशेष आपका व्यक्ति का नाम का बोध हो, उसे हम लोग व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो यहाँ पर क्लियर हो गया आपका। जब हम प्रश्न करेंगे तो सारी चीज जो है और बेहतर तरीके से आपका क्लियर हो जाएगा, समझ गए। आगे हम सेकंड अब इसके टाइप को देखते हैं। तो सेकंड आपका जो प्रकार है वो है कि जातिवाचक संज्ञा। देखिए इसके नाम से ही पता चल गया है कि यह जहां पर जो है जाति का बोध हो, समझ गए। जैसे सेना हो गया, फिर आपका बहुत सारा हो गया, स्त्री हो गया, सेना तो आपका समूह हो जाता है, सॉरी सेना नहीं, जैसे जाति का मतलब कि लड़का हो गया, फिर आपका गाय हो गया, टीवी हो गया, ये पूरे जाति का बोध कराता है, या गांव हो गया, पूरे गांव का बोध कराता है, समझ गए, तो उसी को बोलते हैं। यहाँ देखिए, जिस संज्ञा शब्द से या जिस किसी एक शब्द से किसी संपूर्ण जाति का बोध हो उसे हम लोग जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। या इसे और इस तरह भी लिख सकते हैं कि जिस संज्ञा शब्द से किसी संपूर्ण जाति का बोध हो उसे हम लोग जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। साधारण वर्ड में आप यहाँ देख सकते हैं कि मैंने यहाँ लिखा है कि साधारण शब्दों में ऐसा कोई एक शब्द जो कि किसी पूरे जाति को, उसकी संपूर्ण श्रेणी को, पूरे वर्ग को संबोधित करता है, उसे हम लोग जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। देखिए, ऐसा संज्ञा शब्द जो कि पूरे जाति को और उसके संपूर्ण श्रेणी को, पूरे जाति को और उसके संपूर्ण श्रेणी को, समझ गए, और उसके पूरे वर्ग का जो है संबोधन करता है, उसी को हम लोग जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। ऐसे संज्ञा शब्द जिसके पूरे संपूर्ण जाति का बोध हो उसे हम लोग जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। या साधारण शब्दों में ऐसा कह सकते हैं कि एक ऐसा शब्द जो कि पूरे जाति और उसके संपूर्ण श्रेणी और पूरे वर्ग का संबोधित करता हो उसे हम लोग जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जाति का मतलब कि पूरे जाति का बोध हो, पूरे समूह का, पूरे वर्ग का बोध हो, समझ गए। इसका एग्जाम्पल यहाँ देख सकते हैं, जैसे कि वस्तु की बात करें, स्थान की बात करें, प्राणी की बात करें, तो देखिए वस्तु में कार हो गया, मोबाइल हो गया, टीवी हो गया, पुस्तक हो गया इत्यादि, ये सब क्या है, पूरे जाति का बोध करेगा। कार बोलेंगे तो केवल एक कार का बोध नहीं होता, पूरे कार समूह का बोध होगा। मोबाइल भी पूरे मोबाइल समूह का होगा। स्थान में बात कर ले तो पहाड़ हो गया, तालाब हो गया, गांव हो गया, शहर हो गया। शहर बोलेंगे तो ये क्या पूरे जाति का बोध करेगा, पूरे शहर का बात करेगा। अगर पुरुष, स्त्री, गाय, शेर, ये सब क्या है आपका प्राणी में है, तो पुरुष का ये पुरुष जाति पूरे का, स्त्री है तो स्त्री का पूरे समूह का, वो गाय का पूरा वर्ग, शेर का पूरा वर्ग, तो इसी को हम लोग बोलते हैं जातिवाचक संज्ञा, जिसमें जो है संपूर्ण जाति या संपूर्ण वर्ग या संपूर्ण श्रेणी का बोध हो, समझ गए। अगले टाइप के ऊपर चलते हैं, तो यहाँ देखिए अगला टाइप आपका जो है यहाँ पर भाववाचक संज्ञा। क्या है? भाववाचक संज्ञा। भाव का मतलब कि आपके अंदर क्या कौन कौन से भाव होते हैं। भाव का मतलब अपने अभिव्यक्ति को बताने कि हम खुश है कि दुख है, कि हम नाराज है कि उदास है, उसी को भाव बोलते हैं, समझ गए। भाव का मतलब कि व्यक्ति का जो होता है आपका अभिव्यक्ति, कि खुश है कि नाराज है कि दुख है। देखिए जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के गुण, कर्म, दशा, अवस्था, भाव आदि का बोध कराए, वह शब्द जो होता है भाववाचक संज्ञा होता है। देखिए वैसे संज्ञा शब्द जो किसी वस्तु का, किसी व्यक्ति का जो है, किसी स्थान का जो है, उसके गुण गुण का बोध कराए, उसके कर्म का बोध कराए, उसे दशा का, उसका दिशा का, उसकी अवस्था का, उसके भाव का आदि का बोध कराए, उसी को हम लोग जो है भाववाचक संज्ञा कहते हैं, समझ गए। जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के गुण, कर्म, दशा, अवस्था, भाव आदि का बोध कराए, उसे हम लोग भाववाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण में यहाँ पर आप साधारण वर्ड में भी इसे बोल सकते हैं कि साधारण शब्दों में भाववाचक संज्ञा का संबंध जो है हमारे भावों से होता है, समझ गए, हमारे भावों से होता है। ये अमूर्त अर्थात यह क्या होता है, अमूर्त होता है, इसे हम लोग देख नहीं सकते हैं, छू नहीं सकते हैं। मान लें कि हम दुखी है तो क्या कितना दुखी है, इसे देख पाइएगा नहीं देख पाइएगा। उसी को अमूर्त का मतलब होता है कि जिसे हम लोग देख नहीं सकते, जिसे हम लोग छू नहीं सकते हैं, समझ गए। जैसे कोई व्यक्ति खुश है तो कितना खुश है उसे देख सकते हैं, नहीं देख सकते हैं, कितना उसे टच कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं ना। तो वही बात है कि ये अमूर्त अर्थात केवल अनुभव किए जाने वाले शब्द होते हैं, इसमें हमारी भावनाएं प्रमुख होती है, समझ गए। तो वही बात हो गया कि जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के गुण, कर्म, दशा, अवस्था, भाव आदि का बोध कराए उसे हम लोग भाववाचक संज्ञा कहते हैं। अब हम इसके उदाहरण के ऊपर बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि उदाहरण क्या है। तो जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भाव की हम लोग बात कर रहे हैं, यहाँ पर दशा की बात कर रहे हैं, अवस्था की बात कर रहे हैं और गुण की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए भाव हम लोग क्या कर सकते हैं, कौन कितना खुश है, क्रोध है, दुखी है इत्यादि, ये हमारा क्या हो गया, भाव हो गया। दशा की हम लोग बात कर रहे हैं तो यहाँ पर भूख हो गया, प्यास हो गया, गरीबी, गरीबी दशा हो गया, प्यास भी दशा हो गया कि प्यास से हम लोग मर रहे हैं। अवस्था की बात करें तो बुढ़ापा, जवानी, बचपन, ये सब क्या है, हमारी अवस्था है। गुण की हम लोग बात करें तो यह मिठाई जो है काफ़ी मिठास है, यह लड़की काफ़ी सुंदरता है तो इसे गुण बता रहा है, ये लड़की बहुत अच्छी है तो उसका गुण बता रहा है। कोमलता, कठोरता, ये सब क्या है, गुण है, समझ गए। तो इसी को हम लोग बोलते हैं आपका क्या, भाववाचक संज्ञा, समझ गए। जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के गुण, कर्म, दशा, अवस्था, भाव का बोध कराए उसे हम लोग भाववाचक संज्ञा कहते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं चार नंबर टाइप के ऊपर। तो चार नंबर टाइप जो है आपका यहाँ देख सकते हैं कि भाव समूहवाचक या समूहवाचक संज्ञा बोलते हैं, समूहवाचक या समूहवाचक संज्ञा, समझ गए। वही बात है यहाँ पर। तो समूहवाचक संज्ञा कहने का मतलब है कि वे संज्ञा शब्द जो किसी समूह का बोध कराता हो उसे हम लोग समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि देख लीजिए, देखिए जो शब्द किसी एक जाति के संपूर्ण या देखिए संपूर्ण समूह या समुदाय के बोध कराता हो उसे हम लोग समूह, समुदायवाचक या समूहवाचक कहते हैं, समझ गए। समुदायवाचक और समूहवाचक कहने का मतलब है कि जो शब्द किसी एक जाति के संपूर्ण समूह या समुदाय का बोध कराता है उसे हम लोग समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। साधारण वर्ड में इसे हम लोग यहाँ पर देखिए लिखे हैं कि साधारण शब्दों में देखिए साधारण शब्दों में किसी एक पूरे वर्ग को दर्शाने वाला शब्द समूहवाचक या आपका समुदायवाचक संज्ञा कहलाता है। मतलब किसी एक पूरे वर्ग को दर्शाता है। जैसे हम अगर यहाँ पर सेना लिख दिए तो सेना का मतलब कि इसमें तीनों सेनाएं आ जाता है, थल सेना, वायु सेना और यहाँ पर जल, जल सेना, समझ गए, वो सारा आ जाता है। अगर हम यहाँ पर कक्षा लिख देते हैं तो कक्षा में जो है सब कक्षा आ जाएगा, फर्स्ट कक्षा, सेकंड कक्षा से थर्ड कक्षा, ट्वेल्व तक ले चला जाएगा। अगर झुंड लिखेंगे तो झुंड में भी सभी आ जाएंगे। लकड़ी बोले तो लकड़ी, तो लकड़ी के गट्ठा के मतलब कि झुंड होता है इसमें ना, पूरे समूह का वहां पर बोध कराया जा रहा है, समझ गए। यहाँ देखिए उदाहरण में जैसे कि देख सकते हैं सेना, सभा, सभा में सब सभा आ जाएगा, चाहे वो क्लास का सभा हो, राजनीति का सभा हो या आपका कोई प्रार्थना का सभा हो। कक्षा की बात करें तो सभी आ जाएगा। झुंड की बात करें, लकड़ी की बात करें, गट्ठा की, गेहूं की ढेर की आदि की, समूह क्या होता है समुदायवाचक और समूह समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण है ये सब, समझ रहे हैं। समूह कहने का मतलब है कि जो समूह में रहता हो, समझ गए। जैसे लकड़ी का गट्ठा जो होता है क्या होता है, समूह में रहता है। गेहूं का ढेर देखते हैं तो वहां पर एक होता है कि वहां पर बहुत सारा गेहूं का ढेर होता है। कक्षा में केवल एक बच्चे नहीं होते, बहुत सारे बच्चे होते हैं। झुंड में केवल हमेशा एक लोग नहीं होते, बहुत सारे लोग होते हैं। सेना में केवल एक लोग नहीं होते, बहुत सारे लोग होते हैं। तो जहां पर भी जो है झुंड की बात की जाए, समुदाय की बात की जाए, समूह की बात की जाए, उसे हम लोग समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जब हम क्वेश्चन करेंगे तो सारे डिटेल आपको सारे प्रश्न क्लियर हो जाएंगे, समझ गए। अगला जो आपका अंतिम है जो कि द्रववाचक है, इसे समझ लेते हैं, फिर हम क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, समझ गए। तो यहाँ देखिए पांच नंबर जो है आपका टाइप है द्रववाचक संज्ञा। द्रववाचक संज्ञा कहने का मतलब है कि जो शब्द किसी पदार्थ, धातु या द्रव को दर्शाता है या उसका बोध कराता है, उसे हम लोग द्रववाचक संज्ञा कहते हैं, समझ गए। या अन्य शब्दों में कह सकते हैं, साधारण शब्दों में, कि जो शब्द नाप तौल आदि का बोध कराए उसे हम लोग द्रववाचक संज्ञा कहते हैं। वैसे शब्द जो कि नाप और तौल की बात करे उसे हम लोग द्रववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि तेल, पानी, दूध, घी, लोहा, सोना, तांबा इत्यादि, ये सब में क्या है, नाप तौल की बात होती है, समझ गए। कितना लीटर तेल चाहिए, कितना लीटर पानी चाहिए, कितना लीटर दूध चाहिए, कितना लीटर घी चाहिए, कितना केजी घी चाहिए, लोहा कितना केजी चाहिए, सोना कितना ग्राम चाहिए केजी में चाहिए, तांबा कितना ग्राम चाहिए केजी में चाहिए, सभी बातें जो होता है आपका नाप तौल की बात होता है, वहां पर उसे हम लोग द्रववाचक संज्ञा कहते हैं। तो ये जो था आपका नाउन का मतलब कि संज्ञा का जो था थ्योरी हो चुका है। अब हम जो है प्रैक्टिस के ऊपर चलेंगे, जिसमें जो है महत्वपूर्ण 50 प्रश्न करने वाले हैं। तो आपसे निवेदन है प्रश्न कीजिएगा, सभी कीजिएगा, और आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। अगर आपके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं तो भी बताइएगा, बुरे मार्क्स आ रहे हैं तो भी बताइएगा, तब ना आपका इंप्रूव करेगा, समझ रहे हैं। तो चलते हैं प्रश्न के ऊपर। यहाँ देखिए, यहाँ पर जो आपका पहला प्रश्न है, यहाँ देख सकते हैं कि सुंदरता, सुंदरता में संज्ञा है। अभी हमने जो है ऊपर जाना है सुंदरता, यह लड़की बहुत सुंदर है, तो सुंदर है तो ये क्या दिखा रहा है यहाँ पर, उसका भाव दिखा रहा है कि जाति दिखा रहा है कि व्यक्तिवाचक है या समूहवाचक है। तो देखिए सुंदरता जो होता है आपका भाव दिखाता है, समझ गए। तो ये आपका क्या हो जाएगा, भाववाचक संज्ञा हो जाएगा। अभी ऊपर हमने जाना है कि भाववाचक में क्या होता है, जिसके कोई जो है दो, दोष हो, गुण हो, कर्म हो, उसकी बात की जाती है। यहाँ पर ऐसा क्या है, यहाँ पर उसका क्या बताया जाए, सुंदरता उसका मतलब गुण बताया जा रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, भाववाचक हो जाएगा। अगला यहाँ पर दूसरा प्रश्न है कि कौन सा शब्द जो है भाववाचक है। देखिए भाववाचक से प्रश्न पूछे जाते हैं। भाववाचक में अपना क्या होता है, गुण होता है, अगर हम बात करें दोष होता है, फिर आपका उसका कर्म होता है, समझ गए, ये सब होता है। तो यहाँ देखिए सोना, सोना तो आपका द्रववाचक हो गया। विद्यालय क्या हो गया, एक स्थान है, खास स्थान है, तो ये व्यक्तिवाचक हो गया। फूल क्या हो गया, एक वस्तु है, तो ये भी आपका जो है व्यक्तिवाचक हो गया। पशुता, पशुता मतलब कि पशु के प्रकार, मतलब पशुता का मतलब होता है पशु के समान, पशु के समान बोल सकते हैं, समझ गए। तो यह लड़का जो है पशुता की तरह बिहेव करता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका घ नंबर हो जाएगा। यहाँ पर भाव जो है ऑप्शन घ नंबर में दिखा रहा है, पशुता जो है भाववाचक संज्ञा, समझ गए। अगले प्रश्न को देखते हैं, थोड़ा तेजी में प्रश्न करेंगे क्योंकि काफी ज्यादा प्रश्न है तो थोड़ा लंबा क्लास हो जाता है। और आप सभी लोगों से निवेदन है क्लास को पूरा देखिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा, समझ रहे हैं।
अगला यहाँ पर थर्ड प्रश्न है कि रमेश ने सुरेश के साथ मित्रता का निर्वाह किया, इसमें भाववाचक क्या है? बताइए। रमेश, सुरेश, मित्रता, निर्वाह। तो देखिए रमेश और सुरेश क्या है, नाम है, तो ये तो व्यक्तिवाचक हो जाएगा ना। तो यहाँ पर जो आपका मित्रता है, ये क्या मित्रता मतलब यहाँ पर भाव दिखा रहा है ना कि मित्र की भावना है, समझ गए, दुश्मन की भावना नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका घ, ग नंबर हो जाएगा कि मित्रता जो है यहाँ पर भाववाचक है। अगला यहाँ प्रश्न है कि राष्ट्रपति भवन में संज्ञा क्या है। राष्ट्रपति भवन क्या है, एक खास जगह है, और खास जगह के लिए हमने ऊपर अभी जाना है कि उसे हम लोग क्या बोलते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा बोलते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा बोलते हैं। क्यों? किसी खास व्यक्ति स्थान या मतलब किसी खास व्यक्ति का या किसी खास वस्तु का या किसी खास स्थान का बोध हो, उसे हम लोग व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका कौन नंबर हो जाएगा, समझ गए, व्यक्तिवाचक। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच जो है बोल रहा है कि कौन सा शब्द जो है भाववाचक संज्ञा है। यहाँ पर भाव बताना है। भाव में जो है आपको क्या होता है, उसका गुण का, उसका दोष का, उसकी अवस्था का, उसका मतलब ये सब चीज़ें बात होती है। तो यहाँ पर देखिए ऊंचा, ऊंचाई और कुशल और गहरा। तो देखिए ऊंचा, ऊंचाई, कुशल, गहरा। तो बताइए यहाँ पर जो है भाव क्या बता रहा है। तो यह इमारत जो है काफ़ी ऊंचाई तक गया हुआ है, यह, यह काफ़ी, यह लड़की काफ़ी ऊंचाई तक उड़ रही है, यह पंछी काफ़ी ऊंचाई तक जा चुका है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर भाव जो हो जाएगा आपका ऊंचाई हो जाएगा। ये ख नंबर जो इसका आंसर हो जाएगा ऊंचाई, समझ गए। अगला यहाँ छह नंबर प्रश्न है कि विशेषण से बना भाववाचक संज्ञा क्या होता है। देखिए यहाँ पर बताना है विशेषण से बना भाववाचक क्या होता है। तो देखिए हम लोग बोलते हैं ना कलाई, महान, लड़प्पन, ऊंचाई। तो देखिए विशेषण कहने का मतलब है ना कि हम लोग देखिए लड़क, लड़कन को हम लोग क्या बना देते हैं, लड़प, लड़कपन, समझ गए, लड़कपन। तो इसका आंसर गौ नंबर हो जाएगा। विशेषण से बना भाववाचक संज्ञा जो है लड़कपन है, समझ गए। अगला यहाँ पर देखते हैं, तो यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न सात नंबर है कि बुढ़ापा शब्द में कौन सी संज्ञा है। अभी ऊपर आपने देखा है यहाँ पर बुढ़ापा क्या बता रहा है, किसी व्यक्ति का जो है भाव बता रहा है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ग नंबर हो जाएगा भाववाचक संज्ञा। देखिए क्योंकि व्यक्तिवाचक में किसी, किसी खास व्यक्ति, वस्तु, स्थान का बोध हो, जातिवाचक में जो हो कोई ऐसा शब्द या ऐसा वस्तु जिसके पूरे समूह का, पूरे जाति का, पूरे, पूरे वर्ग का बोध कराता हो। समूह का भी बात वही है जिससे पूरे समूह का बोध, जैसे समूह में क्या हो जाएगा आपका कच्छा हो गया, जहां पर भीड़ भाड़ की बात की जाए यहाँ पर झुंड हो जाएगा। फिर अगर हम बात करें तो सेना हो गया, और ये जाति में क्या हो जाएगा आपका गाय हो गया, पूरे गाय का बोध करा रहा है। कलम हो गया, ये सब जाति का बोध कराएगा, समझ गए। गाँव हो गया, गांव तो आपका समूह में आ जाएगा, समझ गए। तो ये जो हो जाएगा, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न आपका एट नंबर है, कौन सा शब्द जो है भाववाचक संज्ञा नहीं है। अब यहाँ पर आपको भाव, मिठाई, चतुराई, लड़ाई, उतराई, बताइए यहाँ पर कौन सा संज्ञा जो है भाववाचक नहीं है। तो देखिए मिठा, मिठाई क्या है आपका, यहाँ पर भाव नहीं बता रहा है, मिठाई क्या है, वस्तु है यहाँ पर, समझ गए, ये वस्तु हो गया। बाकी आपका चतुराई हो गया, लड़ाई हो गया, उतराई हो गया, ये सब क्या है आपका, ये भाववाचक है, समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन क हो जाएगा कि यहाँ पर मिठाई जो है यहाँ पर भाववाचक संज्ञा नहीं है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं तो यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन जो है बोल रहा है कि कौन सा शब्द जो है जातिवाचक संज्ञा नहीं है। अब यहाँ पर जाति की बात कर रहा है तो जवान, जवान कहने का मतलब है कि पूरा जाति का यहाँ पर बोध हो रहा है। बालक, बालक भी पूरे जाति का बोध हो रहा है। मनुष्य क्या है, पूरे मनुष्य का बोध हो रहा है। लेकिन यहाँ पर सुंदर क्या है, किसी का भाव बताया जा रहा है ना, तो ये आपका भाववाचक हो जाएगा, समझ गए, यह आपका भाववाचक संज्ञा हो जाएगा। तो इसका आंसर गौ नंबर ही हो जाएगा। सुंदर जो है क्या है कि जातिवाचक संज्ञा नहीं है, समझ गए। अगला यहाँ दस नंबर प्रश्न है कि बुलाना, बुलाना में भाववाचक को पहचानिए। बुलाना में क्या होगा, बुला, बोलना, बुलावा, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए बुलाना में जो भाववाचक होगा, बुलाना का भाववाचक अगर बुलाइएगा ना तो ये हो जाएगा बुलावा, समझ गए, बुलावा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, गौ नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो अगर क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा तो आंसर भी कीजिएगा और चैनल पर लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, काफ़ी बेहतर तरीके से आपको बताया जाएगा, थ्योरी और प्रैक्टिस दोनों कराए जाएंगे। यहाँ पर ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए, देखिए जयादती, देखिए जयादती भाववाचक संज्ञा में विशेषण रूप से क्या है, विशेषण रूप होगा ज़्यादा, जायदे, जायदी, जायदे। देखिए तो जायदती में क्या होता है, तो ये आप सभी लोगों को मालूम होगा कि यहाँ पर जो भाववाचक क्या है, यहाँ पर जो विशेषण है क्या है, ज़्यादा है, ज़्यादा कहीं बन जाता है क्या, जादती, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न है आपका बारह नंबर कि ग्राम, देखिए ग्रामीण का संज्ञा रूप क्या होगा, ग्रामीण, ग्रामी, ग्राम और ग्राम्य। तो देखिए मालूम है कि ग्रामीण का जो संज्ञा रूप होगा वो क्या हो जाएगा, ग्राम हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ग्राम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका ये गौ वाला, समझ गए। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर बोल रहा है कि भाववाचक संज्ञा शब्द कौन सा है। ये देखिए लालिमा, अनुच्छेद, निराश और यहाँ पर आपका क्या है, विवाह। तो यहाँ पर बताइए भाव क्या बता रहा है। तो देखिए अनुच्छेद हो गया, ये निराश हो गया, ये विवाह हो गया, तो ये तो ये क्या हो गया, ये सब आपका अलग है। लेकिन यहाँ लालिमा जो है ना, क्या हो रहा है कि यहाँ पर भाव बता रहा है यह लड़की की जो लालिमा जो है काफ़ी अच्छी है, मतलब कि लालिमा मतलब सुंदरता होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए नंबर हो जाएगा, मतलब कौन नंबर हो जाएगा, समझ गए। अगले प्रश्न को यहाँ देखिए चौदह नंबर, चौदह नंबर बोल रहा है कि नदी संज्ञा का कौन सा भेद है। नदी क्या हो जाएगा, जातिवाचक, भाववाचक, व्यक्तिवाचक या समूहवाचक। आप सभी लोगों को मालूम होगा कि नदी जो है खास जो है तालाब का नाम है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, नदी पूरे जाति का बोध कराता है ना, तो ये जातिवाचक में आ जाएगा। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा कौन नंबर, समझ गए, इसका आंसर कौन नंबर। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए यमुना जो है क्या है, यमुना किस प्रकार का संज्ञा है। तो अभी आपने देखा कि यमुना क्या है आपका, कि एक खास नदी का नाम है, समझ गए, क्या है यमुना, क्या है, नदी तो है लेकिन एक खास नदी का नाम है, सबका नाम नहीं ना है यमुना, खास नदी का। तो खास व्यक्ति, वस्तु, स्थान या जाति का बोध हो तो क्या होता है, वो आपका व्यक्तिवाचक हो जाता है, समझ गए, व्यक्तिवाचक यहाँ पर संज्ञा हो जाएगा, मतलब कि इसका आंसर आपका घ नंबर हो जाएगा, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न है कि कौन सा शब्द जो है भाववाचक संज्ञा है। यहाँ पर देखिए मिठास, मीठी, मिठाई और मीठा, बताइए यहाँ पर क्या है। तो देखिए मिठास जो है ना, यहाँ पर आपका भाव बता रहा है कि यह मिठाई क्या है, पूरी तरह से मिठास भरा हुआ है, चाहे इसकी आवाज़ में काफ़ी मिठास है, समझ गए। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ देखिए सत्रह नंबर प्रश्न बोल रहा है कि कच्छा शब्द हिंदी व्याकरण के अनुसार संज्ञा के भेद में श्रेणी में आता है। कक्षा का मतलब क्या हो गया, ये क्या हो जाएगा आपका समूह में होगा ना, कक्षा में केवल एक बच्चे नहीं होते हैं, तो इसका आंसर आपका घ नंबर हो जाएगा समूहवाचक। समझ गए, कक्षा क्या होता है, समूहवाचक होता है। अगला यहाँ प्रश्न है आपका कि समिति शब्द हिंदी व्याकरण के अनुसार संज्ञा के किस भेद में आता है। समिति कहने का मतलब है कि केवल एक समिति नहीं होता है, समिति में बहुत सारे जो होते हैं समूह होते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका घ हो जाएगा, समूहवाचक संज्ञा। समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, उन्नीसवां नंबर। तो ये देखिए उन्नीस नंबर आपका प्रश्न बोल रहा है कि संज्ञा शब्द कावेरी का भेद क्या होगा। कावेरी क्या है, एक नदी का नाम है, समझ रहे हैं, कावेरी क्या है, एक नदी का नाम है, कावेरी एक नदी का नाम है, तो ये क्या हो जाएगा आपका व्यक्तिवाचक हो जाएगा, किसी खास व्यक्ति वस्तु स्थान का नाम हो तो उसे व्यक्तिवाचक बोलते हैं। अगला यहाँ बीस नंबर प्रश्न है कि कौन सा शब्द जो है भाववाचक संज्ञा है। भाव यहाँ पर बताइए, पुरुष, प्रभु, क्षत्रिय, बंधुत्व, बताइए। तो यहाँ पर देखिए बंधुत्व जो है यहाँ पर भाव बता रहा है कि भाई की तरह, भाई की तरह निभाना, समझ गए। बंधुत्व मतलब कि भाईचारा होता है, याद रखिएगा। बाकी आपके क्षत्रिय, प्रभु, पुरुष ये सब अलग अलग है, समझ गए। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, घ नंबर हो जाएगा। तो ये बीस प्रश्न आपको समझ में आया। अब हम जो है और निम्नलिखित जो है तीस प्रश्न और देखेंगे, पच्चीस प्रश्न और देखेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं प्रश्न के ऊपर, आप सभी लोग बने रहिएगा और आप सभी लोग जरूर कमेंट कीजिएगा आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो यहाँ देखिए अगला यहाँ पर आपका प्रश्न आ गया, आप काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट और प्रश्न कर लेते हैं। यहाँ देखिए पहला प्रश्न यहाँ पर है कि कि गंगा पवित्र नदी है, मतलब मान लीजिए कि गंगा पवित्र है, वाक्य में गंगा कौन सा संज्ञा है। तो देखिए गंगा क्या है, खास नदी का नाम है, समझ गए। खास नदी का नाम मतलब कि व्यक्तिवाचक हो जाएगा। व्यक्तिवाचक का मतलब कहने का अर्थ है कि किसी खास व्यक्ति वस्तु स्थान का नाम हो तो उसे हम लोग व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका ए नंबर हो जाएगा, समझ गए। अगला दो नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द जो है भाववाचक संज्ञा है। यहाँ पर आप भाव बताइए, दूध क्या है, दूध तो आपका द्रव हो गया, और ताजमहल क्या है, किसी खास जगह का नाम है, किसी खास महल का नाम है, तो ये तो आपका व्यक्तिवाचक हो जाएगा, समझ गए। सभा क्या हो जाएगा, ये तो आपका समूह में हो जाएगा, समूहवाचक। और ये गरीबी क्या है आपका, गरीबी जो है भाव बता रहा है कि राम जो है गरीबी से जूझ रहा है, मतलब उसकी भाव क्या है, गरीबी, समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन डी नंबर हो जाएगा, समझ गए। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, जो शब्द संज्ञा की विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं। तो देखिए जो शब्द संज्ञा की विशेषता बताता है उसे हम लोग जो है विशेषण कहते हैं, समझ गए। इसका आंसर क्या हो जाएगा, विशेषण। और जो शब्द संज्ञा के बदले प्रयुक्त होता है उसे हम लोग सर्वनाम कहते हैं। और संज्ञा किसे कहते हैं, तो किसी खास व्यक्ति वस्तु स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो समझ गए। देखिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न करा रहा हूं, इससे बाहर आपके एग्जाम में नहीं पूछेगा, समझ रहे। तो काफी बारीकी से आप पूरे प्रश्न को कीजिएगा, पूरे वीडियो देखिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा, समझ गए। चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर। तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आपका बोल रहा है कि चार नंबर, जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण बताइए। जाति का मतलब पूरे जाति का बोध हो, जैसे गाय हो गया, नदी हो गया, शहर हो गया, विवेकानंद हो गया। सॉरी, यहाँ पर बोल रहा है कि जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण नहीं है, नहीं पूछा है ना। तो देखिए गाय तो आपका समूह जातिवाचक हो गया क्योंकि पूरी जाति का बोध करा रहा है, नदी भी पूरी जाति का बोध करा रहा है, शहर भी आपका पूरी जाति का बोध करा रहा है, लेकिन यहाँ पर जो है आपका विवेकानंद क्या हो गया, ये विवेकानंद जो है किसी खास व्यक्ति का नाम हो गया, तो ये क्या हो जाएगा आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा, समझिए व्यक्तिवाचक संज्ञा, समझ में आ गया। अगला यहाँ पांच नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से संज्ञा का भेद बताएं।
देखिए पुरुषवाचक, व्यक्तिवाचक, संबंधवाचक, निजवाचक। तो देखिए यहाँ पर आपका व्यक्तिवाचक जो संज्ञा है यह आपका जो है संज्ञा का भेद है, बाकी आपका पुरुषवाचक, बाकी आपका संबंधवाचक और ये निजवाचक, ये सब आपका क्या है, सर्वनाम है, ये सब सर्वनाम के भेद है। और आपसे अगर प्रश्न पूछ ले कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं तो छह प्रकार के होते हैं, समझ गए। पुरुषवाचक, संबंधवाचक, निजवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, फिर आपका एक और प्रश्नवाचक, समझ गए। ये छह प्रकार होते हैं, याद रखिएगा। अगला यहाँ प्रश्न आपका छह नंबर है, संज्ञा के कितने भेद होते हैं। आप सभी लोगों को अभी मैंने आपको ऊपर बताया थ्योरी में कि संज्ञा के पांच प्रकार होते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, समूहवाचक, द्रववाचक, समझ गए, भाववाचक, ये पांच प्रकार होते हैं। तो याद हो गया, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला यहाँ प्रश्न आपका सात नंबर है कि सूरदास और, देखिए यहाँ पर समझने का पूरा प्रयास कीजिएगा, यहाँ पर है क्या सूरदास और यहाँ पर सुरेश शब्द कौन सी संज्ञा है। तो देखिए सूरदास किसी खास व्यक्ति का नाम है, सुरेश भी जो है व्यक्ति का नाम है, तो ये क्या हो जाएगा आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा, समझ गए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगले प्रश्न को यहाँ देखिए, स्थिर क्या है, स्थिर कौन सी संज्ञा है, तो राम स्थिर है। राम क्या स्थिर है, तो राम अपनी दशा को दिखा रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, भाव हो जाएगा। तो ये स्थिर जो होता है भाववाचक संज्ञा होता है, समझ गए। समझ में आ रहा होगा, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न करा रहा हूँ आप सभी लोगों के लिए। आप सभी लोगों का भी दायित्व बनता है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगला यहाँ प्रश्न आपका है कि उड़ना क्रिया की भाववाचक संज्ञा क्या होगा। देखिए उड़ना का क्रिया की भाववाचक बताइए, तो उड़, उड़ाई, उड़ान और सभी। बताइए उड़ना का यहाँ पर भाववाचक क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं कि उड़ना का जो आपका भाववाचक होगा उड़ान होगा। अभी ऊपर भाववाचक देखिए, भाववाचक से प्रश्न आते हैं आपके एग्जाम में। अगला यहाँ प्रश्न है कि अच्छा विश-, देखिए अच्छा विशेषण की भाववाचक संज्ञा क्या होगा। अच्छा का अच्छे, अच्छी, अच्छाई, सभी। तो देखिए अच्छा का जो आपका विशेषण होगा वो आपका हो जाएगा भाववाचक में, तो वो अच्छाई हो जाएगा। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न है कि जाति का भाववाचक क्या होगा। जातिगत, जात पात, संप्रदाय, जातीयता। तो बताएं क्या हो जाएगा। देखिए जाति का जो आपका भाववाचक बनेगा वो हो जाएगा जातीयता, समझ गए। इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला यहाँ प्रश्न है कि राष्ट्रीयता शब्द में कौन सा संज्ञा है। राष्ट्रीयता क्या बता रहा है, मेरे अंदर राष्ट्रीय राष्ट्रीयता है, मतलब कि यहाँ पर भाव बता रहा है ना कि मेरे अंदर राष्ट्र के प्रति प्रेम है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। भाववाचक कहने का मतलब है कि जहां पर दोष गुण, जहां पर उसका मतलब व्यवस्था बताए। जाति का मतलब कि पूरे जाति का बोध कराए। समूह का मतलब कि जहां समूह का बोध हो। द्रव का मतलब कि जहां नाप तोल की बात की जाए, समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर है कि जिस संज्ञा शब्द से किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, गुण धर्म स्वभाव का बोध हो उसे कहते हैं। क्या बोलते हैं, देखिए किसी जिस संज्ञा शब्द से किसी व्यक्ति का वस्तु का ऊपर अभी मैंने बताया है कि गुण का, उसके धर्म का, उसके स्वभाव का, उसका बोध हो तो क्या होता है, वो होता है भाववाचक संज्ञा। उसके भाव की बात कर रहा है यहाँ पर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न है चौदह नंबर की, निम्न में से समूहवाचक बताइए। यहाँ पर राम है तो नाम है, ये व्यक्तिवाचक हो जाएगा। नदी है तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका समूह हो जाएगा, समझ गए। नहीं समूह नहीं होगा, नदी आपका क्या हो जाएगा, समूह नहीं होगा। ये नदी जो होता है जाति का बोध नहीं करा रहा है, समूह का नहीं, समूह का मतलब यहाँ पर सेना हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर देखिए समूह का सेना हो जाएगा। ये मिठास क्या हो जाएगा, ये आपका भाव हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ पर राम जो हो जाएगा व्यक्तिवाचक हो जाएगा। ये नदी जो होगा आपका क्या हो जाएगा, जाति में आ जाएगा, पूरे नदी जाति का प्रयोग कर रहा है ना ये। और सेना जो होता है आपका ये समूह में हो जाएगा, समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला यहाँ प्रश्न है कि देखिए कलम शब्द में कौन सा संज्ञा है, कलम क्या कर रहा है यहाँ पर पूरे जाति का बोध करा रहा है ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, समझ गए। कलम जो है पूरी जाति का बोध करा रहा है, व्यक्ति तो होगा नहीं, समूह तो होगा नहीं, भाववाचक भी नहीं होगा। अगला यहाँ प्रश्न है कि द्रववाचक संज्ञा का उदाहरण बताइए। द्रववाचक जहां पर भी जो है नाप तौल की बात किया जाए, जहां पर भी जो है उसके ए, मतलब किसी खाद्य पदार्थ के नाप तौल की बात की जाए, देखिए गुच्छा, गुच्छा क्या होता है, ये तो समूह हो जाएगा आपका, समझ गए, ये समूह में रहता है। तेल क्या हो जाएगा, आपको नाप कर मिलता है, तो ये द्रववाचक का उदाहरण हो जाएगा। तो इसका कच्छा क्या हो जाएगा, ये आपका समूह का उदाहरण हो जाएगा, समझ गए। और शहर क्या हो जाएगा आपका, ये ए, क्या हो जाएगा कि जाति का, पूरी जाति का बोध करा रही है, जाति हो जाएगा आपका, समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला यहाँ प्रश्न है कि तूफान शब्द में कौन सा संज्ञा है, तूफान, तो देखिए तूफान जो है यह पूरे जाति का बोध करा रहा है ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, तूफान का, समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अठारह नंबर प्रश्न यहाँ देखिए कि समूहवाचक संज्ञा है, समूह का बताइए, गुलाब क्या है, वस्तु का नाम है, अंगूर क्या है, अंगूर गुच्छा में रहता है, पौधे क्या है, समूह में रहते हैं, चावल क्या है, समूह में रहते हैं, बताइए क्या होता है। समूहवाचक का यहाँ पर हो जाएगा पौधे, पौधे जो होते हैं हमेशा समूह में रहते हैं, समझ गए, समूह में देखिएगा पौधे आपको मिलेंगे। अगला यहाँ उन्नीस नंबर प्रश्न है, बुढ़ापा शब्द में व्याकरण की संज्ञा का संबंध है। अभी ऊपर यह प्रश्न हुआ आया था कि बुढ़ापा क्या है, तो बुढ़ापा हमारा भाववाचक संज्ञा है, बुढ़ापा में हम लोग अपनी भाव को बता रहे हैं ना। अगला यहाँ प्रश्न है कि बीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा संज्ञा शब्द जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा है। यहाँ पर गाय जो है क्या हो जा रहा है, पूरी जाति का बोध है, पहाड़ भी जो है पूरी जाति का, गंगा भी जो है क्या हो जा रहा है, किसी खास व्यक्ति वस्तु स्थान का नाम है। लड़का क्या है, ये जाति का बोध कर रहा है पूरे, तो यहाँ पर गंगा जो हो जाएगा आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा, किसी खास नदी का नाम है, समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला यहाँ प्रश्न है कि तेल जो है खाली स्थानवाचक संज्ञा है, तो तेल जो है माप तौल की बात हो गया, तो यहाँ पर द्रववाचक संज्ञा हो जाएगा, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला यहाँ बाईस नंबर प्रश्न है कि चौकीदार कौन सी संज्ञा है, चौकीदार की बात कर रहा है, देखिए तो चौकीदार जो है यहाँ पर कौन सी संज्ञा है, तो यहाँ पर जो है ये पूरी जाति का बोध करा ना, चौकीदार जाति का, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, दो प्रश्न और है देख लीजिए। तो अगला प्रश्न यहाँ पर है कि इन्हीं जयचंदों के कारण देश पराधीन हुआ, मतलब पराधीन हुआ, इस वाक्यों में संज्ञा बताइए। तो देखिए इन्हीं जयचंदों के कारण, तो जयचंद मतलब यहाँ पर भाववाचक बता रहा है ना कि इन्हीं लोगों के कारण, इन्हीं तुच्छ लोगों के कारण जो है हमारा देश जो है पराधीन हुआ, हार गया, तो इसका पर क्या आंसर हो जाएगा, यहाँ पर भाववाचक बता रहा है, समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न है लास्ट जो कि मैदान में सभा हो रही है, यहाँ सभा कौन सा संज्ञा है, तो सभा हमेशा जो होता है आपका समूह में होता है, जब भी सभा होगा तो वहाँ पर एक लोग तो होंगे नहीं, सभा में तो काफ़ी भीड़ होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। तो अभी हमने जो है इसमें संज्ञा से रिलेटेड जो है आपके थ्योरी भी कराया, साथ ही साथ इसके प्रैक्टिस भी मैंने कराया और प्रैक्टिस में मैंने जो है अप्रॉक्स आपके 40 प्लस क्वेश्चन मतलब कि 50 के आसपास क्वेश्चन कराया। तो आप सभी लोगों से निवेदन है कि आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखे होंगे तो आप सभी लोग जरूर बताइए कि आपके जो है 45 क्वेश्चन में से जो है कितने नंबर आपके आ रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आप सभी लोगों से निवेदन है चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। एंट्रेंस एग्जाम के लिए बेहतर चैनल है और आप जुड़ सकते हैं, पूरे बेहतर तरीके से आपकी तैयारी कराई जाएगी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत।